Hello everyone, तो कैसे हैं आप सब। मैं Vishal Sinha आपके अपने YouTube channel Vishal Sinha education में आपका welcome करता हूं। सबसे पहले आप सबको बहुत बहुत बधाई नए साल की। और कहीं ना कहीं ये नया साल स्टार्ट होते होते एक बहुत अच्छी न्यूज़ Class-10th बच्चों को मिली। क्या अब class tenth board exam मई में शिफ्ट हो चुका है, यानी बहुत सारा टाइम आपके पास बचा है, बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करना है आप सबको। आज नए साल में मैं एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूँ, Heredity and Evolution. ये चैप्टर काफ़ी इंटरेस्टिंग है और कॉम्प्लिकेटेड भी। अगर इस चैप्टर को आपने समझ लिया तो ये आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग बन जाएगा, काफ़ी मज़ा आएगा आपको इस चैप्टर में। लेकिन नहीं समझा तो काफ़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इस चैप्टर को आसानी से समझने के लिए मैंने इस चैप्टर में कुछ फेरबदल किए हैं, कुछ पैटर्न चेंज किए हैं, इसके इसके कुछ सीक्वेंस को बदला है, ताकि ये चैप्टर आपको बहुत आसानी से समझ में आए और इस चैप्टर में हर चीज़ पे आप अच्छे से कमांड कर पाए। तो आइए स्टार्ट करते हैं Heredity and Evolution. Heredity का मतलब समझते हैं, the transmission of character और trait from one generation to the next generation. यानी किसी पेरेंट से ऑफस्प्रिंग में जो भी ट्रांसफ़र हुआ किसी Character का, चाहे बॉडी हाइट हो गई या स्किन कलर हो गया, आई कलर हो गया, ये सब कुछ, ये जो ट्रांसमिशन है इसको कहा जाता है हेरिडिटी। तो याद रखना है आपको। एक वर्ड मैंने यूज़ किया है Trait. अभी फ़िलहाल Character और Trait आपको सेम ही समझना है। Character और Trait आगे मैं बताऊंगा कि क्या डिफरेंस है। Variation, Variation का Hindi ही होता है अंतर, यानी एक पेरेंट और एक ऑफस्प्रिंग के बीच में जो डिफरेंस है ना, इसी को Variation कहा जाएगा। तो इसलिए मैंने लिखा the difference of character between parent and offspring. आपको याद होगा मैंने रिप्रोडक्शन चैप्टर में बताया था कि ऑफस्प्रिंग, प्रोजेनी, फीलियल, बेबी, ये सारे वर्ड सेम ही हैं। नेक्स्ट है collective study of heredity and variation is called genetics. यानी जेनेटिक्स क्या है? जेनेटिक्स बायोलॉजी का वो ब्रांच है जहां हम हेरिडिटी एंड Variation इन दोनों को साथ में पढ़ते हैं। और इसके पापा कौन है जेनेटिक्स के? जी जे मेंडल, याद रखिएगा। और ये इस चैप्टर में छाए हुए हैं, बहुत ही फेमस हैं, इनके बारे में हमको बहुत अच्छे से पढ़ना है और याद भी रखना है हमको। Causes of Variation, यानी ये Variation होता क्यों है, आखिर एक ही पेरेंट है, उस पेरेंट के बच्चे में इतना Variation क्यों है, इसके बारे में जानते हैं। क्या क्या हो सकता है। पहले different combination of genetic material. अब सोचो मेल एंड फीमेल गैमेट आते हैं और फ्यूज़ करते हैं और बनाते हैं zygote. Zygote is a single cell, आपको पता होगा। इस सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है उसके अंदर जो क्रोमोसोम यानी डी एन ए है, ये डी एन ए मिक्स है, यानी फादर का और मदर का दोनों गैमेट का डी एन ए मिक्स है। तो ये एक कॉम्बिनेशन से एक ऑफस्प्रिंग बनता है। तो एक कॉम्बिनेशन के कारण ये Variation आता है। दूसरा some positive gene mutation. Gene mutation क्या होता है? यानी डी एन ए के सीक्वेंस में कुछ चेंज आ जाना, अचानक डी एन ए में कोई चेंज आना जिसके कारण कोई Variation आता है, कोई नए कैरेक्टर्स आ सकते हैं। तीसरा interaction of gene with environmental changes. जैसे जैसे हमारा एनवायरनमेंट चेंज करता है ना, वैसे वैसे हमारी बॉडी में भी चेंजेस आते हैं। ये म्यूटेशंस यानी ये चेंजेस हो रहे हैं, तो इन ये चेंजेस भी एक रीज़न है Variation का।
नेक्स्ट है Importance of Variation. Variation का इंपॉर्टेंस क्या है, इसका फ़ायदा क्या है। पहला, it form the basis of heredity, यानी यही Variation जिसके कारण हम हेरिडिटी पढ़ पा रहे हैं। अगर ये Variation नहीं होता तो हेरिडिटी के बारे में हम पढ़ते ही नहीं। नेक्स्ट है it causes adaptation due to which an organism can easily adjust to its changing environment. मान लो ऐसा समझ लो कि बहुत ठंड बढ़ गई, ठीक है, ये ठंड जीरो डिग्री सेल्सियस हो गई, तो इस ठंड में भी लोग तो रहते हैं कहीं ना कहीं किसी जगहों पे, लेकिन यहाँ क्या होगा, यहाँ सिचुएशन थोड़ा अलग हो जाएगा। बहुत लोग ऐसे होंगे जिनकी जान चली जाएगी इतनी ज़ोरदार ठंड के कारण, लेकिन कुछ ऐसे भी लोग होंगे हम ही के बीच में जो इस ठंड को भी टॉलरेट कर लेंगे, यानी जिनकी बॉडी थोड़ी सी अलग होगी, उनके अंदर Variation होगा, और यही Variation का फ़ायदा है। यानी ये Variation के कारण कोई ऑर्गेनिज्म इस एनवायरनमेंट में सस्टेन कर पाता है बाकी ऑर्गेनिज्म के कंपेयर कंपेयर में अलग से, अच्छे से। नेक्स्ट नेक्स्ट है accumulation of variation from the basis of evolution. देखो ये Variation एक्यूमुलेट होता चला जाता है कि किसी एक स्पेसीज में, और यही एवोल्यूशन कॉज करता है। यानी सिंपल सोचिए, सबको पता है कि बंदर से ही इंसान बना है, तो बंदर से इंसान ये अचानक एक दिन में तो नहीं बना होगा, इसको होने में लाखों साल लग गए, ऑलमोस्ट वन लाख साल। तो याद रखना है कि एक लाख साल लगभग लगे। रीज़न क्या है कि ये Variation होता गया होता गया होता गया, एक स्पेसीज में एक्यूमुलेट होता चला गया, और एक स्पेसीज ये मंकी वाले स्पेसीज से ह्यूमन वाले स्पेसीज में चेंज हो जाए। हो सकता है आज के बाद हज़ार साल के बाद अगर एक ह्यूमन अभी के ह्यूमन और वन थाउजेंड ईयर बाद वाले ह्यूमन में कंपेयर करें तो थोड़ा सा चेंज दिखेगा हमें। तो ये वेरिएशंस होते रहते हैं, इसी को एवोल्यूशन कहा जाता है। कुछ नोट में मैंने लिखा है, देखो ऐसा नहीं समझना कि सिर्फ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने पे ही Variation आता है, यानी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ही Variation आता है। ये Variation ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भी आता है, लेकिन बहुत ही कम, यानी आएगा दोनों में, लेकिन ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बहुत ही कम। रीज़न क्या है? रीज़न यह है कि वहाँ पेरेंट सिंगल होते हैं, यानी वहाँ कोई दो गैमेट का जेनेटिक कॉम्बिनेशन यानी डी एन ए का कॉम्बिनेशन नहीं बनता है वहाँ दूसरा, यानी ये दोनों पॉइंट उसके लिए यूज़ हो सकते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए। म्यूटेशन तो हो सकता है उसमें, और Gene इंट्रैक्शन यानी इन्वायरमेंट के साथ चेंजेस हो रहे हैं तो उनके जो बॉडी में डी एन ए है उनमें भी चेंजेस होंगे, तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में Variation इन दोनों पॉइंट के कारण आता है, इसके कारण नहीं। इस चैप्टर में रिपीट होने वाले कुछ पॉइंट्स जो बार बार हमें परेशान करते हैं, तो उन पॉइंट्स को क्या करते हैं हम लोग पहले ही पढ़ लेते हैं, उनको क्लियर कर लेते हैं, उसके बाद हम इस चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे। तो वही कुछ जेनेटिकल टर्म्स यानी कुछ पॉइंट्स मैं बताने वाला हूँ। टोटल थर्टीन तेरह पॉइंट्स है। अगर इन तेरह पॉइंट को आपने समझ लिया अच्छे से तो ये चैप्टर बहुत ही आसान हो जाएगा आपके लिए। तो पहला है gene. What is gene?
तो it is the basis of inheritance by which a character is transfer from parent to progeny. यानी सोचो पेरेंट से प्रोजेनी में जब कोई Character ट्रांसफ़र हो रहा है तो किसी न कोई ना कोई चीज़ होगी जो इसको ट्रांसफ़र कर रही है, तो वो चीज़ है Gene. Gene क्या होता है? Gene डी एन ए का ही एक सेगमेंट होता है, डी एन ए का ही कुछ पार्ट को Gene कहा जाता है, जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है उस Character को ट्रांसफ़र करने के लिए। और हमारी बॉडी में हर एक Character के लिए एक पर्टिकुलर Gene है, याद रखिएगा। मेंडल ने Gene टर्म को फैक्टर नाम से यूज़ किया था, फैक्टर, ये याद रखना आपको। यानी उस टाइम Gene की डिस्कवरी नहीं हुई थी, तो मेंडल ने उस समय Gene वर्ड ना यूज़ करके फैक्टर वर्ड यूज़ किया था। दूसरा है Genotype. Genotype क्या है? The genetical constitution of any organism for a particular character. यानी सोचो अगर आपके, जैसे मेरा बॉडी का स्किन हो गया, इस स्किन का जो कलर है उसके लिए कौन से Gene रिस्पॉन्सिबल है, किस तरीके से Gene का अरेंजमेंट है, वो हम नहीं देख सकते, वो हमारे सेल के अंदर होगा, उसको लेबोरेटरी में ही टेस्ट करना होगा तब पता चलेगा। तो कुछ ये कंडीशन प्लांट्स में होता है, capital T capital T capital T small T small T small T. तो कोई प्लांट टॉल है ड्वार्फ है, उसके अंदर Gene आप देख नहीं सकते, टॉल ड्वार्फ बता सकते, लेकिन उसके अंदर टॉल का कितना Gene है ड्वार्फ का कितना Gene है ये नहीं बता सकते हो। और इसी को Genotype कहा जाता है। और इस Genotype को हमेशा एक्सपेरिमेंट और एक्सप्लेनेशन की मदद से ही हम लोग फाइंड आउट करेंगे। तीसरा Phenotype. Phenotype क्या है? यानी बाहर से देखकर आप किसी ऑर्गेनिज्म के किसी भी Character को देख पा रहे हो। जैसे आ, मेरी बॉडी हाइट देख सकते हो आप, मेरी बॉडी कलर देख सकते हो, मेरे आई आई कलर देख सकते हो, ये सब क्या हो गया? ये सब Phenotype हो गया, जिसको हम एक्सटर्नली जज कर सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं। इसलिए मैंने लिखा टॉलनेस, ड्वार्फनेस, बॉडी हाइट, सब कुछ आ जाएगा इसके अंदर। और Genotype क्या होगा? यानी उसी Character के लिए किस तरीके से Gene का अरेंजमेंट है बॉडी में, वही Genotype हो गया। और एक्सटर्नल अपीयरेंस Phenotype हो गया। तो I think confusion नहीं होना चाहिए, यानी जो दिख जाए वो Phenotype, जो नहीं दिखे वो Genotype. फोर्थ है Character. Character क्या है? The morphological और physiological feature is called character. यानी बॉडी में कुछ भी ऐसा चीज़ जो हम ऑब्जर्व कर सकते हैं किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर, वो उसका कोई ना कोई Character होगा। जैसे प्लांट हाइट ये Character है, सीड शेप एक Character है, सीड कलर एक Character है, कुछ भी बोल सकते हो आप Character में। Trait क्या है? Alternative form of character is called trait. अभी भी स्टार्ट में मैंने Trait वर्ड यूज़ किया था और बोला था कि आगे बताऊंगा। देखो Trait क्या है, सिंपली समझना। मैंने यहाँ Character लिखा, यहाँ Trait लिखा। मान लो किसी प्लांट की हाइट के बारे में बात कर रहे हैं, तो अगर आपने प्लांट हाइट बोला तो आप एक Character बोल रहे हो, ठीक है। और प्लांट हाइट क्या हो सकता है? या तो कोई प्लांट टॉल होगा या तो ड्वार्फ होगा, तो ये उसके Trait हो गए। इसलिए लिखा alternative form of character is called trait, या तो कह सकते हैं वेरिएंट्स ऑफ अ Character, यानी एक Character में जो वेरिएशंस हैं उनको ही Trait कहा जाएगा। वैसे मैंने फ्लावर कलर में पर्पल और वाइट, किसी किसी भी फ्लावर का कलर मान लेते हैं, पर्पल और वाइट है, ये क्या है, Trait है। और जब फ्लावर कलर बोलते हैं तो वो क्या है, वो है Character. जो हमारा सिक्स पॉइंट है वो है allele. Allele बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। पहले ये समझते हैं Homologous क्रोमोसोम क्या है। देखिए, अगर मेल एंड फीमेल गैमेट का फ्यूज़न होना है, जाइगोट बनना है, तो यहाँ एक चीज़ और आपको ध्यान देनी है कि ये जो जाइगोट बन रहा है इसके अंदर दोनों क्रोमोसोम है, यानी फादर वाला क्रोमोसोम भी है और मदर वाला क्रोमोसोम भी है। तो मान लो फादर से एक क्रोमोसोम आया जिसके ऊपर बॉडी हाइट का कोई Gene है, और वैसे ही एक मदर से भी फीमेल गैमेट जो क्रोमोसोम है उसके अंदर भी बॉडी हाइट का ही Gene है। तो मान लीजिए ये दोनों क्रोमोसोम है, तो इन दोनों क्रोमोसोम को कहेंगे Homologous क्रोमोसोम। क्यों? क्योंकि इन दोनों क्रोमोसोम के ऊपर सेम पोजीशन पे सेम ही Character का Gene है, यानी कौन सा Character, बॉडी हाइट का। तो यही याद रखना है। तो allele का डेफिनेशन क्या है, alternative form of gene which are located on same position, position को लोकस भी कहते हैं, on the homologous chromosome is called allele. Simply आपने देखा होगा कि हमारे ही पॉपुलेशन में कुछ लोग हैं जिनका फ्री ईयर लोब है, कुछ का फ्यूज्ड ईयर लोब है। तो ये क्यों है? क्योंकि इनके एलिल्स अलग अलग हैं। कुछ लोगों में फ्री ईयर लोब वाले allele हैं और कुछ लोगों में फ्यूज्ड ईयर लोब वाले allele हैं। सेवेंथ है Homozygous. होमो का मतलब क्या होता है, सेम, और जाइगस वर्ड आया है जाइगोट से। A zygote is formed by the fusion of two different gametes having identical gene for a particular character. यानी किसी एक Character के लिए जो दो जीन्स हों वो दोनों आइडेंटिकल हो, तो इस कंडीशन को कहा जाएगा Homozygous. जैसे सोच लो प्लांट टॉल होते हैं और ड्वार्फ होते हैं, पी प्लांट के बारे में मैं बोल रहा हूँ, प्लांट टॉल और ड्वार्फ होते हैं। तो मान लो पी प्लांट में दो जो क्रोमोसोम होगा, अगर Diploid कंडीशन है बॉडी की, तो ये दोनों क्रोमोसोम के ऊपर टॉलनेस वाला ही Gene होगा, तो इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे ये Homozygous कंडीशन है। इसलिए मैंने लिखा है कैपिटल टी के साथ कैपिटल टी है, ये एक एग्जांपल, स्मॉल टी के साथ स्मॉल टी है, क्या बनाएगा प्लांट को, ड्वार्फ बनाएगा, ये टॉल बनाएगा। स्मॉल कैपिटल आर के साथ कैपिटल आर है, यानी उसके अंदर जो सीड होगा वो राउंड शेप का होगा, जो दोनों Gene है वो क्या है, आइडेंटिकल है। तो ये कंडीशन क्या हो गया, Homozygous कंडीशन। तो याद रखना, अगर Homozygous क्लियर है तो Heterozygous आसानी से समझ सकते हो आप। हेट्रो का मतलब होता है डिफरेंट और जाइगस वर्ड जाइगोट से। A zygote is formed by the fusion of two different gametes having different gene for a particular character. यानी Character सेम ही होना चाहिए, लेकिन उसके जो दो जीन्स है वो अलग अलग होने चाहिए। सिंपली अभी Trait याद करो, यानी एक Character के अंदर दो Trait होते थे, यानी अगर एक Character के अंदर दो डिफरेंट Trait वाले क्रोमोसोम एक साथ आ जाते हैं तो इस कंडीशन को कहा जाएगा Heterozygous, और सेम Trait वाले क्रोमोसोम के अंदर Gene आएगा तो क्या होगा, वो Homozygous होगा। तो यहाँ एग्जांपल देखिए हेट्रो में कैपिटल टी के साथ स्मॉल टी, कैपिटल आर के साथ स्मॉल are. अगर ये दोनों या तो कैपिटल होता है या तो स्मॉल होता तो Homozygous होगा होता, नहीं तो इसको Heterozygous ही कहेंगे।
नाइन्थ क्या है? Diploid. पहले ही मैंने बताया Diploid क्या है। अगर किसी ऑर्गेनिज्म में या किसी सेल के अंदर सेल का नंबर डबल हो, यानी एक ही Character के दो दो क्रोमोसोम हो, तो उनको कहा जाएगा Diploid. तो सिंपली याद रख सकते हैं, two set of chromosome having a cell is called diploid cell. और Haploid क्या हो जाएगा? यानी ऐसे सेल्स जिसके अंदर सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम ही हो। जैसे हमारे जो बॉडी का नॉर्मल सेल्स है यानी सोमैटिक सेल्स, इसके अंदर जो कंडीशन है ये Diploid है। क्यों? जब आपसे किसी ने अगर कभी क्वेश्चन किया होगा कि ह्यूमन बॉडी में क्रोमोसोम नंबर कितना है, तो आपने रिप्लाई किया होगा twenty three pair. Twenty three pair का मतलब क्या है कि ट्वेंटी थ्री के आइडेंटिकल और भी ट्वेंटी थ्री, यानी टोटल क्रोमोसोम नंबर फोर्टी सिक्स है। तो याद रखना है Diploid कंडीशन। और अगर गैमेट की बात करें तो गैमेट्स हमेशा Haploid होता है, चाहे वो प्लांट में किसी गैमेट की बात कर रहा हूँ मैं या फिर एनिमल में, उसमें क्या होगा, क्रोमोसोम नंबर हाफ हो जाएगा, तो उसको एन से डिनोट कहेंगे, तो वो क्या हो जाएगा, वो Haploid हो जाएगा। A cell having single set of chromosome is called haploid cell. Next topic है Dominant allele. Allele मैंने अभी अभी आपको बताया है क्या है, तो यहाँ देखते हैं, an allele that express the phenotype of an organism both in homozygous and heterozygous condition. देखिए यहाँ कितने सारे टर्म आ रहे हैं। allele एक टर्म आ रहा है जो मैंने अभी बताया, Phenotype भी मैंने अभी बताया, Homozygous भी मैंने बताया, Heterozygous भी मैंने ये बताया। सोचो कितना इंपॉर्टेंट है ये सारे पॉइंट्स। तो यही रीज़न है कि मैं इस तरीके से बता रहा हूँ आपको। अब देखो Dominant allele क्या है, यानी जो कोई एक्सप्रेशन, जो कोई Phenotype कंडीशन Homozygous और Heterozygous दोनों कंडीशन में शो करे। एग्जाम्पल समझते हैं, यानी प्लांट में अगर कैपिटल टी के साथ कैपिटल टी के साथ कैपिटल टी वाला Gene है प्लांट बॉडी में, पी प्लांट में, तो वो पी प्लांट क्या होगा, टॉल होगा। और कैपिटल टी के साथ स्मॉल टी है तो वो पी प्लांट क्या होगा, तभी भी वो टॉल ही होगा। रीज़न क्या है कि ये जो कैपिटल टी है ना, ये Dominant allele है। ये Dominant allele का खासियत क्या है कि ये दो होगा तो एक्सप्रेस करेगा ही, टॉलनेस आएगा ही उस प्लांट के अंदर, लेकिन कि अकेला भी होगा तभी भी उस प्लांट के अंदर टॉलनेस होगा ही होगा। इसलिए इस allele को क्या कहा जाता है, Dominant allele. तो एग्जाम्पल मैंने लिखा जैसे tallness of pea plant denoted by capital T. ये क्या है, कैपिटल टी क्या है, ये Dominant allele है। कैपिटल आर क्या है, ये भी Dominant allele है, जो राउंड शेप कॉज करता है पी प्लांट में। नेक्स्ट है Recessive allele. Recessive allele क्या है, यानी कोई Phenotype कंडीशन, कोई Phenotype यानी कोई Character अगर एक्सप्रेस कर पा रहा है, कि कोई Trait एक्सप्रेस कर पा रहा है किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर, और वो हमेशा Homozygous में ही एक्सप्रेस कर पाता है, तो वैसे allele को कहेंगे Recessive allele. यानी अगर देखो कैपिटल टी के साथ स्मॉल टी, ये प्लांट को टॉलनेस कॉज कर रहा था, लेकिन आप तो ये भी देखो स्मॉल टी जो है ना वो प्लांट को ड्वार्फ बनाता है, लेकिन ये स्मॉल टी होते हुए भी प्लांट के अंदर कोई भी ड्वार्फनेस नहीं आया। यानी ये ऐसा Gene है ना जो एक्सप्रेस नहीं कर पाता होते हुए भी। ये कब एक्सप्रेस कर पाएगा, जब ये दो Gene स्मॉल टी और स्मॉल टी एक साथ होगा।
तो ये कौन सा Gene हो गया, Recessive allele या रिसेसिव Gene भी कह सकते हैं इसको, क्योंकि ये हमेशा Homozygous कंडीशन में ही उस Trait को एक्सप्रेस करवाएगा प्लांट के अंदर। तो ड्वार्फिज्म ऑफ पी प्लांट, यानी पी प्लांट जो ड्वार्फ होता है वो स्मॉल टी से डिनोट करते हैं, जो एक Recessive allele है। और रिंकल शेप, यानी जो पी का शेप होता है राउंड, उसकी जगह अगर राउंड ना होकर कुछ ऐसा रिंकल्ड हो जाए तो उसको स्मॉल are से डिनोट किया जाएगा, जो कि क्या है, जो कि एक Recessive allele है। थर्टीन्थ है Pureline, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में मे बी नहीं आए लेकिन इंपॉर्टेंट है। मेंडल ने जितने भी एक्सपेरिमेंट किए ना, काफ़ी एक्यूरेसी के साथ किए। क्यों? देखो, मेंडल को लगता था कि मैं एक टॉल पी प्लांट ले रहा हूँ, एक ड्वार्फ पी प्लांट ले रहा हूँ, लेकिन हो सकता है कि इस टॉल पी प्लांट के अंदर जो Gene है टॉलनेस का, वो इम्प्योर हो, वो इनकम्प्लीट हो, वो आधा ही हो, तो ऐसा कंडीशन ना हो। इसीलिए मेंडल ने क्या किया, Pureline क्रिएट किया। Pureline क्या होता, यानी मान लो वो टॉल प्लांट लेना चाहते हैं क्रॉस के लिए ना, तो उस टॉल प्लांट के अंदर सेल्फ पॉलिनेशन कराते चले जाएंगे चार से पाँच जनरेशन तक। तो फोर से फिफ्थ जनरेशन के बाद जो पी पी प्लांट आएगा टॉल वाला, उसी को एक्सपेरिमेंट में लिया जाएगा। वैसे ही ड्वार्फ के साथ कराएंगे, इसी को एक्सपेरिमेंट में लिया जाएगा। तो देखिए मैंने लिखा है organism which produce same trait throughout the generation by self pollination, यानी सेल्फ पॉलिनेशन कराते हुए उस ऑर्गेनिज्म में उस पर्टिकुलर एक Trait को लगातार एक्सप्रेस कराना है, ताकि ये जो टॉल है ना, इसके अंदर कोई भी ड्वार्फनेस वाला Gene ना रहे, कोई भी इम्प्योरिटीज ना रहे, ये टोटली टॉल प्लांट ही रहे। तो यही है Pureline. तो ये जो थर्टीन पॉइंट्स हैं, ये पॉइंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हर पॉइंट को आपको बहुत अच्छे से समझ के चलना है। अगर इनमें कोई भी कन्फ्यूज़न अभी भी रह गया होगा तो प्रॉब्लम वाली बात है, यानी इसको समझ लो। अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट के मदद से पूछ सकते हो मुझसे। तो ये तेरह के तेरह टॉपिक क्लियर होने चाहिए अगर इस चैप्टर को आपको बहुत ही आसानी से, बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ना है। तो आज की क्लास यहीं तक। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे मेंडलिज्म यानी एक्सपेरिमेंट ऑफ मेंडल। तब तक गुड बाय।